राजा रूद्र प्रताप को सामने दर्वाजे के पास खड़ा देख संध्या के शरीर में सिहरन सी दोड़ जाती है संध्या को पता था कि भान सिंग कभी राजा रूद्र प्रताप को धोका नहीं दे सकता उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि अब उसे क्या करना चाहिए संध्या बिना कुछ कहे चुप चाप भान सिंग के पीछे-पीछे महल की तरफ बढ़ने लगती है संध्या तुम उतनी सुले सुले कहां से आ रही हो तुमने जाने से पहले अपनी मा को भी नहीं बताया संध्या के बास राजा रूद्रप्रताब के सवाल का कोई जवाब नहीं था वो बस वहाँ खड़ी भांसिंग को देखे जा रही थी संध्या की आँखों में उसका डर साफ दिखाई दे रहा संध्या हम तुम से कुछ बूच रहे हैं हमारे सवाल का जवाब देने की बजाए तुम भांसी को क्यों देखे जा रही हो रूद्रप्रताब की बात सुनकर संध्या अपने खयालों से पहार आती है और राजा रूद्रप्रताब की आँखों में देखती है बाबा, वो मैं राजकुमारी आप इतना घबरा क्यों रही है आप महराज को बता दीजिए आप अपने दोस्तों के साथ उस तालाप के पास घूनने गई थी मुझे पूरा विश्वास है कि महराज बिलकुल नाराज नहीं होंगे बांसिंग, ये तुम क्या कह रहे हो? महराज, राजकुमारी संध्या महल में अकेले बैठे बैठे उप गई थी वो कहीं बाहर घूमने जाना चाती थी लेकिन घर में कोई नहीं था जिससे पूछ कर राजकुमारी बाहर जा सके जब मैंने इने अकेले बाहर जाते हुए देखा तो मुझे लगा कि अभी राजकुमारी का ऐसे जाना ठीक नहीं है और मैं भी उनके साथ चल दिया अगर मुझसे कोई गलती हो गई है तो मैं आपसे क्षमा चाता हूँ महराज नहीं भान सिंग ये तुम कैसी बात कर रहे हो मुझे तुम पर पूरा भरुसा है तुमने अच्छा ही किया जो राजकुमारी के साथ चले गए मैं वैसे भी तुमसे कहने ही वाला था आज से सगाई तक तुम्हें हर समय राजकुमारी संध्या का खयाल रखना है समझ नहीं आ रहा था कि आखिर भान सिंग राजा रूतर पताब से जूट कैसे बोल सकता है संध्या तुम्हें आज क्या हो गया है तुम काफी खोई-खोई सी लग रही हो नहीं बापा ऐसी तो कोई बात नहीं है जाओ उंदर जाओ दुर्गा कब से तुम्हें ढूंड कर परिशान हो रही है राजा रूतर पताब की बात सुनकर संध्या फिर से एक नजर भान सिंग को देखती है और चुप चाप महल के अंदर चली जाती है अंदर घुसते ही उसे सामने राणी दुर्गावती मिल जाती है जो थोड़े गुस्से में लग रही थी संध्या तु ऐसे बिना बताय कहां चली गई थी तुझे अंदाजा भी है मैं कितना परिशान हो गई थी माफ करना मा लेकिन सुभागर में कोई भी नहीं था ना तुम ना बाबा और ना मंदाखनी मौसी मैंने काफी देड़ ता तुम सबको अंतिजार किया लेकिन जब मुझे कोई नहीं दिखा तो मैं अपने दोस्तों के साथ खेलने चली गई वैसे तुम और मंदाखनी मौसी इतनी सुभा कहां गए थे रानी दुर्गावती संध्या की बात का कोई जवाब दे दी उससे पहले मंदाखनी चल कर रहती है चाहे जो भी हो संध्या तुझे ऐसे बिना बतायै नहीं जाना चाहिए था 2 दिनों में तेरी सकाई होने वाली है अगर जो भी हो तू अगले तीन दिनों तक महल से बाहर भी नहीं निकलेगी चीक है मां अगर तुम कहती हो तो मैं ऐसा ही करूँगी चल अग तु अपने कमरे में जाकर हाथ मूध हो ले फिर हम सब एक साथ खाना खाएंगे रानी दुरगावती की बात सुनकर संध्या हाथ मूध होने के लिए अपने कमरे में चली जाती है पानी से अपना चहरा धो कर संध्या अपने कमरे में बैट जाती है और भान सिंग के बारे में सोचने रगती है संध्या अब तक विश्वास नहीं कर पा रही थी कि भान सिंग ने राजा रूद्र पताब से जूट कहा आखिर ये कैसी हो सकता है भान सिंग तो बाबा से कोई बात नहीं चुपाता फिर उसने मेरे कहने पर बाबा से ये बात यो चुपाई कि मैं वहाँ अपने दोस्तों से नहीं, शेकर से मिलने गए थी थोड़ी देर बाद संध्या अपने कमरे से मिकल कर खाना खाने के लिए चली जाती है राजा रूद्रपताब, दुर्गावती और साथ साल का नंधा देवराज पहले से ही वहाँ पर बैठे हुए थे आओ संध्या, हम सब तुम्हारा ही इंतजार कर रहे थे जल्दी भोजन कर लेते हैं, राजा चंद्रपान, राजकमार, राजवीर के साथ किसी भी वक्त रत्नागिरी पहुँचते होंगे संध्या के बैठने के बाद वो सब खाना खाने लगते हैं उन्हें बैठे कुछी देर हुई थी, कि एक आदमी भागते हुए वहां आता है महराज, महराज वो लोग आ गए शंभू, पहले सांस लेलो, फिर मुझे बताओ क्या बात है महराज, राजा चंद्रवान अपने आदमियों के साथ रतागिरी पहुच चुके है वो बस महल पहुच नहीं वाले होंगे शंभू की बात सुनकर राजा रूद्र पताब और दुर्गावती फौरण उच जाते हैं और महल से बाहर जाने लगते हैं मंदाकनी, तु मेरे साथ हा हमें आरती की ठाली लेकर उनका स्वागत करना है और संध्या, तु अपने कमरे में जा ठीक है माँ संध्या फौरण महां से उठकर वापस अपने कमरे में चली जाती है कमरे में जाकर वो खिड़की के पास बैठ जाती है और खिड़की से बाहर देखने लगती है बाहर का रास्ता लोगों की भीर से भरा हुआ था राजा रूदर प्रताप की टोली घोडों पर सवार महल के सामने पहुँच चुकी थी और रतनागिरी के लोग फूल चिड़क कर उन सब का स्वागत कर रहे थे महल के तरवाजे के ठीक सामने राजा चंदरभांग खड़े हुए थे उनके साथ एक लड़का भी खड़ा था जो देखने में काफी आकर्शक लग रहा था अचानक रानी दुर्गावती महां आती है और उस लड़की की आर्थी उतारने लगती है वो और कोई नहीं राजकुमार राजवीर था जिससे संध्या की शादी होने वाली थी देव डाइरी पढ़कर अंजरी को सुनाई रहा था कि अचानक उसके फोन पर किसी का कॉल आ जाता है देव अपना फोन निकाल कर देखता है कि वो कॉल कॉंस्टेबल अंकूल का था यह क्या कॉंस्टेबल अंकूल मुझे क्यों कॉल कर रहा है देव फोन उठा लो हो सकता है कोई जरूरी बात हो हांकूल तुमने अभी कैसे कॉल किया क्या मुझसे कोई काम है हाँ देव काम तो है लेकिन दुम से नहीं कावया से मुझे उससे सवीताची के मुर्डर के बारे में कुछ बात करनी है कल उसने बताया था कि इस टाइम वो पैलेस में होती है इसलिए मैंने तुम्हें कॉल कर लिया क्या कावया भी पैलेस में है? हाँ, अभी थोड़ी देर पहले तो यहीं थी कहो तो मैं अभी उससे बात करा देता हूँ उसकी कोई जरूरत नहीं है मैं बस थोड़ी देर में पैलेस महुँश रहा हूँ फिर मैं खुदी कावया से बात कर लूँगा लेकिन अगर तुम यहां आये तो मैं शुभम अक्षो और बाकी सबसे क्या कहूँगा DSP मौरिया ने किसी को भी सवीता दीदी की मौत के बारे में बताने से मना किया है तुम उसकी चिंता मत करो देर वो सब मैं संभाल लूँगा क्या हूँ अदेव? अंकुल ने क्या कहा? सब कुछ ठीक तो है न? हाँ अजली, घबरानी की कोई बात नहीं है अंकुल को काव्या से सवीता दीदी के बारे में कुछ बात करनी है इसलिए उसने फोन लगाया था वो बस यहां आता ही होगा हमें नीचे चलना चाहिए इसके आगे की डायरी हम शाम को पढ़ेंगे ठीक है देव देव रानी दुर्गावती की डायरी को वापस अलबारी में रख देता है और फिर वो दोनों रूम बन करके नीचे हॉल में चले जाते है शुभम, अक्षे और शिर्पा पहले से ही हॉल में बैठे कुछ बाते कर रहे थे देव और अंजली को वहां आते हुए देख कर वो तीनों अचानक चुप हो जाते है तुम सब यहां बैठे ऐसी क्या बात कर रहे थे कि हमारे आते ही सब चुप हो गए लगता है अंकुल आ गया, रुको, मैं अभी उसे अंदर लेकर आता हूँ देव हॉल से बाहर निकलता है और जाकर पैलस का दर्वाजा खोलता है दर्वाजे के बाहर अंकुल ही खड़ा था देव अंकुल को अंदर बुलाता है और उसे भी अपने साथ हॉल में ले आता है अचानक अंकुल को पैलस में देखकर वहाँ बैठे बाकी लोग शौक्ट हो जाते हैं अंकुल तुम यहाँ सब कुछ ठीक तो है ना हाँ शुबम सब बिलकुल ठीक है तुम्हें डरने की कोई दर्वत नहीं है फिर तुम इतनी दोपहर में यहाँ कैसे मैं काव्या को अपने साथ ले जाने आया हूँ क्या तुम प्लीज उसे बाहर ले आओगे क्या लेकिन काव्या ने क्या किया है जो तुम्हें उसे अपने साथ ले जाने यहाँ आना पड़ा